अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my YouTube channel ITTEFAQ AUTOS DECORATIONS. Now we are going to make the lamination of Honda 125। ये bike है जी 2023 मॉडल। जैसे कि आपको पता है कि lamination दो तरह की होती है, एक होती है वन पीस और दूसरी होती है जोड़ वाली। हम इस पर करेंगे one piece lamination. One piece lamination के लिए हमने एक दो फीट का lamination पेपर ले लिया है ब्लैक कलर का। Lamination को अच्छी तरह से लगाएंगे, इसके लिए हमें हीट गन की ज़रूरत पड़ेगी। हीट गन के ज़रिए हम इसको अच्छी तरह से लगाते जाएंगे ताकि इसमें कोई बबलिंग ना आए। वन पीस lamination का फ़ायदा ये है कि इसमें कोई भी जोड़ नहीं आता। जैसे कि अगर जोड़ वाली lamination लगाई जाए तो उसमें वाज़ेह पता चलता है कि इस पर lamination की गई है, लेकिन इस पर ऐसा कुछ मालूम नहीं होगा। इंतहाई अच्छे तरीके से lamination की जा रही है इस पर। Bike पर lamination करने का मकसद ये होता है कि इस पर कोई भी दाग ना लगे। अगर कोई दाग लग जाता है तो ये इस पर बुरा नज़र आता है और देखने वाले पर भी बुरा इम्पैक्ट होता है। ये देखें जी, टंकी के ऊपर जो ढक्कन होता है उसके ऊपर जो lamination कर दी गई थी वो उतारे उतारी जा रही है।
ये उतारी जा चुकी है जी lamination इसके ऊपर से। ये जी होंडा का लोगो जो है वो हम निकाल रहे हैं ताकि इससे और ज़्यादा खूबसूरत लगे मोटरसाइकिल। ये बिल्कुल एहतियात से उतारने लगे हैं। ये लें जी, ये लोगो ये लोगो उतर गया। माशाल्लाह कितना खूबसूरत लग रहा है। अब हम कर रहे हैं सलेंसर पतरी। सलेंसर पतरी पे भी वन टू फाइव, सलेंसर पतरी पर भी वन टू फाइव दो हज़ार तेईस मॉडल का लगेगा स्टिकर। हीट गन के साथ अच्छी तरह इसको हम चिपका लेंगे। ये देखें जी, ये तैयार हो गई है हमारी सलेंसर पतरी। और ये हमारी गाड़ी भी तैयार हो चुकी है जी, माशाल्लाह। देखें इसकी लुक क्या खूबसूरत लुक लग रही है, क्या बात है माशाल्लाह। ये इसके पीछे लाइटें भी लगा दी हैं। ये देखें सलेंसर पतरी, टॉप पे टंकी, हर चीज़ lamination कर दी गई है। ये जी, ये भाई थे हमारे जिन्होंने lamination करवाई थी। इन्हें बहुत खुशी हुई यहाँ से lamination करवाने के बाद।